आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं MNS NEWS. आइए देखते हैं आज की खास खबरें। चलती ट्रेन से यात्री को नीचे फेंका, पानी बोतल की कीमत पूछने पर भड़क गए। एसएचओ के मुताबिक भोपाल रेलवे स्टेशन के पेंटी कार के मैनेजर विनोद और दो अन्य लोगों को हिरासत में ले लिया गया। यादव ने एक व्यक्ति की पहचान हमला करने वाले और ट्रेन से उसे नीचे फेंकने वाले वेंडर के रूप में की है। चलती ट्रेन में पानी की बोतल की कीमत पूछने पर पेंट्री कार के वेंडर्स इतने नाराज हो गए कि उन्होंने यात्री को दौड़ती ट्रेन से कथित रूप से नीचे फेंक दिया। इस घटना में यात्री को गंभीर चोटें आई है और उसे मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। यह घटना शनिवार रात उत्तर प्रदेश के ललितपुर में हुई। पुलिस का कहना है कि यात्री ने वेंडर से पानी की बोतल की कीमत पूछी थी, जिसके बाद विवाद हो गया। गुस्साए वेंडर्स ने यात्री के साथ पहले मारपीट की और फिर उसे चलती ट्रेन से नीचे फेंक दिया। रिपोर्ट के मुताबिक ललितपुर रेलवे पुलिस के अधिकारी नवीन कुमार का कहना है कि ट्रेन से नीचे फेंके गई यात्री की पहचान रवि यादव के रूप में हुई है। एसएचओ ने कहा, यादव ने इस घटना के बारे में शिकायत की। शिकायत के बाद कार के मैनेजर एवं अज्ञात वेंडर्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई। कुमार के मुताबिक झांसी निवासी यादव ललितपुर जाने के लिए शनिवार रात्रि राप्ती सागर एक्सप्रेस में चढ़ा। यादव ने अपनी शिकायत में कहा है कि वेंडर्स पानी की बोतल पंद्रह रुपए की जगह बीस रुपए में बेच रहे थे। इस कीमत को लेकर उसका वेंडर से झगड़ा हो गया। यादव ने बताया कि रेलवे ने ट्रेन में पानी की कीमत पंद्रह रुपए तय की है। इस पर वेंडर ने अपने दो अन्य सहयोगी को बुलाया, फिर तीनों वेंडर उसे खींचकर स्लीपर क्लास ले गए और उस पर हमला कर दिया। यादव ने बताया कि तीनों ने उसे ललितपुर स्टेशन पर उतरने नहीं दिया और ट्रेन जब स्टेशन छोड़कर आगे बढ़ी तो तीनों ने उसे कोच से धक्का दे दिया। रेलवे पुलिस अधिकारी का कहना है कि स्थानीय लोगों ने रेलवे ट्रैक पर यादव को चोटों के साथ पाया, फिर उसे आनन फानन में जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उसका बयान दर्ज हुआ।
चलती ट्रेन से यात्री को फेंका नीचे, पानी की बोतल की कीमत पूछने पर भड़के लोग। एसएचओ के मुताबिक भोपाल रेलवे स्टेशन से पेंट्री कार के मैनेजर विनोद और अन्य दो लोगों को हिरासत में लिया गया है। यादव ने एक व्यक्ति की पहचान हमला करने वाले और ट्रेन से उसे नीचे फेंकने वाले वेडर के रूप में की है। चलती ट्रेन में पानी की बोतल की कीमत पूछने पर पेंट्री कार के वेडर्स इतने नाराज हो गए कि उन्होंने यात्री को दौड़ती ट्रेन से कथित रूप से नीचे फेंक दिया। इस घटना में यात्री को गंभीर चोटें आई हैं और उसे मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। यह घटना शनिवार रात उत्तर प्रदेश के ललितपुर में हुई है। पुलिस का कहना है कि यात्री ने वेडर से पानी की बोतल की कीमत पूछी थी, जिसके बाद विवाद हो गया। गुस्साए वेडर्स ने यात्री के साथ पहले मारपीट की और फिर उसे चलती ट्रेन से नीचे फेंक दिया। रिपोर्ट के मुताबिक ललितपुर रेलवे पुलिस की अधिकारी नवीन कुमार का कहना है कि ट्रेन से नीचे फेंके गए यात्री की पहचान रवि यादव 26 वर्षीय के रूप में हुई है। एसएचओ ने कहा कि यादव ने इस घटना के बारे में शिकायत की। शिकायत के बाद पेंट्री कार के मैनेजर एवं अज्ञात वेडर्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। कुमार के मुताबिक झांसी निवासी यादव ललितपुर जाने के लिए शनिवार रात राप्ती सागर एक्सप्रेस में चढ़ा था। यादव ने अपनी शिकायत में कहा है कि वेडर्स पानी की बोतल पंद्रह रुपए की बजाय बीस रुपए की बेच रहे थे। इस कीमत को लेकर उसका वेडर्स से झगड़ा हो गया। यादव ने बताया कि रेलवे में ट्रेन के पानी की कीमत पंद्रह रुपए तय की है। इस पर वेडर्स ने अपने दो अन्य सहयोगियों को बुलाया। फिर तीनों वेडर्स ने उसे खींचकर स्लीपर क्लास में ले गए और उस पर हमला किया। यादव ने बताया कि तीनों ने उसे ललितपुर स्टेशन पर उतरने नहीं दिया और ट्रेन जब स्टेशन छोड़कर आगे बढ़ी तो तीनों ने उसे कोच से धक्का दे दिया। रेलवे पुलिस अधिकारी का कहना है कि स्थानीय लोगों ने रेलवे ट्रैक पर यादव को चोटों के साथ पाया है। फिर उसे आनन फानन में जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उसका बयान दर्ज हुआ है। यादव के चोट को देखते हुए उसे बाद में झांसी के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। एसएचओ के मुताबिक भोपाल रेलवे स्टेशन के पेंट्री कार के मैनेजर विनोद और दो अन्य लोगों को हिरासत में लिया गया है। यादव ने एक व्यक्ति की पहचान हमला करने वाले और ट्रेन से उसे नीचे फेंकने वाले वेडर्स के रूप में की है। यादव का कहना है कि इस घटना में पेंट्री कार का मैनेजर भी शामिल है। हालांकि उसने मैनेजर की पहचान नहीं की है।
अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाई कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.